Hello everyone, welcome back to my channel Cooking Tales By Sisters और आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जो सब्जी आपको बिल्कुल ना पसंद थी और फिर वो आपकी फेवरेट हो गई हो? जी हाँ, मेरे साथ हुआ है। पत्ता गोभी बहुत कम लोगों का फेवरेट होता है, लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो सच मानिए आपके बड़े तो क्या, आपके बच्चे भी इसे बहुत ज़्यादा इंजॉय करके खाएंगे। तो चलिए मैं बताती हूँ कि मेरी नापसंद पत्ता गोभी मेरी पसंदीदा सब्जी कैसे बनी। तो सबसे पहले लिया है मैंने बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी से आप चाकू की बजाय जो कद्दूकस में स्लाइसर होता है उससे काटिए, या फिर जो पटेटो स्लाइसर सिंगल होता है आप उससे भी काट सकते हैं। फिर लिया मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटे हुए टमाटर, सरसों का तेल, राई, चार से पांच लहसुन की कलियां कटी हुई, खटाई, हल्दी पाउडर, चार से पांच हरी मिर्च कटी हुई, हरा, हरा धनिया कटा हुआ, सूखा धनिया और हरी मटर ली है मैंने यहाँ पे। तो चलिए सबसे पहले हम कढ़ाई लेंगे, उसमें सरसों का तेल डालेंगे, उसे गर्म होने देंगे। आप कभी भी सरसों के तेल में बिना गर्म हुए कुछ भी ना डालें, वरना सब्जी में अजीब सी स्मेल आ जाती है, इसलिए उसे अच्छे से पहले पकने दें फिर डालें। तो इसमें सबसे पहले मैंने डाला है इसमें राई दाना, फिर डाल दिया है मैंने इसमें अपना लहसुन। लहसुन को एक से दो सेकंड तक भूनेंगे, फिर डाल लेंगे हम इसमें अपनी हरी मिर्च, उसको भी लहसुन के साथ ही भून लेंगे। और जैसे ही हमारा लहसुन अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, उस कंडीशन में आके हम इसमें अपना प्याज डालेंगे कटा हुआ। प्याज डालने के बाद हम इसे मसाले को अच्छे से भूनेंगे और प्याज को भी गोल्डन ब्राउन होने देंगे। जैसे ही हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, हम इसमें अपना मसाला डाल लेंगे, यानी कि सिर्फ हम इसमें दो चम्मच हल्दी डालेंगे। लाल मिर्च हम यहाँ पे अवॉइड कर रहे हैं क्योंकि मैंने पाँच से छह इसमें हरी मिर्च डाली हुई है, इसलिए और लाल मिर्च मैं इसमें इंक्लूड नहीं करूंगी। जब हल्दी अच्छे से भुन जाएगी उसके बाद इसमें दो बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे और टमाटरों को भी हम अच्छे से गलने देंगे। आप इसे अच्छे से मिलाएं और दो से तीन मिनट के लिए आप इन टमाटरों को ढक दें और फिर गैस को बिल्कुल स्लो कर दें, जिससे कि टमाटर अच्छे से गल जाए। तो जब आपको लगे कि अगर गले नहीं है तो आप एक दो मिनट के लिए और रख सकते हैं। और जिस टाइम पे आपका मसाला अच्छे से भुन जाए, टमाटर गल चुके हों, तब आप इसमें अपना पत्ता गोभी डालिएगा, उससे पहले मत डालिएगा। तो ये देखिए पत्ता गोभी डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। आप इसे एक से दो मिनट लेके अच्छे से मिलाइएगा क्योंकि ये कद्दूकस करा हुआ पत्ता गोभी है, मसाला हर जगह नहीं पहुंच पाता है। तो आपको इसे जब तक मिलाना है जब तक आपको ये ना लगे कि मसाला हर जगह मिल चुका है हमारा। फिर इसे ढक के हम पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे और जो हमारी गैस है उसे हम मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। ये देखिए पांच मिनट हो चुके हैं, पत्ता गोभी ने थोड़ा बहुत पानी छोड़ दिया है। अब हम इसमें अपना दो से तीन चम्मच नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और मटर डाल देंगे और फिर इसे मिक्स कर देंगे। आप पहले नमक ना डालें वरना जो पत्ता गोभी है वो थोड़ा ज्यादा चिपचिपा और एक दूसरे में लिपटा जाता है, खिला खिला नहीं बनता है। पांच मिनट के लिए और ढकने के बाद ये देखिए हमारा पत्ता गोभी हो चुका है। अब इसमें हम अपने मसाले डालेंगे, एक चम्मच खटाई, दो चम्मच सूखा धनिया, और फिर इसे अच्छे से मिलाएँगे। थोड़ा बहुत जो भी पानी बचा है उसे ये धनिया सोख लेगा और इस टाइम पे आप अपनी जो गैस है उसे फुल करके और इसे अच्छे से भून लें एक दो मिनट तक। भूनने के बाद इसे गार्निश करेंगे हम हरे धनिए से और ये हमारी पत्ता गोभी की सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। सो प्लीज़ फ्रेंड्स, आप इसे अपने घर वालों को ज़रूर खिलाएँ और मुझे बताएँ कि आपको कैसी लगी। Thank you everyone.